2022 आने वाला है, so get your new year plan in order. हर साल के शुरुआत में हम योजनाओं को लेकर अत्यंत उत्साहित रहते हैं, लेकिन जैसे जैसे साल गुजरता है ये उत्साह कम होता चला जाता है। So to make sure 2022 sees you achieve your big goals, one needs to make a plan. Plan यानी कि योजना, ऐसी योजना जो कि वास्तविक हो यानी कि रियलिस्टिक हो और अचीवेबल हो यानी कि हम उसे समय रहते पूरा कर सकें।
ज़िंदगी है कोई मशीन या फिर इसमें कोई सॉफ्टवेयर नहीं लगा हुआ है जहाँ की एक बार टाइमर सेट कर दिया और बस निश्चिंत हो गए। कुछ दिन ऐसे होंगे जहाँ प्लानर काम नहीं करेगा, लेकिन कोई बात नहीं, अगले दिन उस काम को पूरा करने की बेजोड़ कोशिश होनी चाहिए। You will be back on track the very next day working towards your goals.
नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है and I hope all of you are healthy and happy. Today I am going to share 10 simple ways to make an achievable year plan for 2022. लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आज का ये एपिसोड इंटरेस्टिंग लगता है तो एक थम्स अप ज़रूर दे दीजिए और फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ ये एपिसोड ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनकी भी मदद हो जाए और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आपको तुरंत मिल जाया करे और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। और एक बात यहाँ आज कहना चाहूँगी कि मेरा बेटा सिंगर है, वो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स भी बजाता है और उसका एक म्यूज़िकल यूट्यूब चैनल है जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूंगी। Those of you who are musical lovers and enjoy listening to all kinds of music, please check out the link and visit his channel. तो चलिए आज का एपिसोड शुरू करती हूँ।
Point number one, choose your diary और प्लानर करेक्टली। यूँ तो आजकल स्टोर्स में बहुत तरह तरह के सुंदर सुंदर प्लानर्स मिलते हैं अलग अलग कोटेशंस और स्टिकर्स के साथ, लेकिन मुझे प्लानर नहीं बल्कि एक डायरी चाहिए था जो कि मेरी ज़रूरतों को पूरा कर सके। तो डायरी खरीदते वक्त कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि ये ब्लैंक पेजेस से रूल्ड पेजेस वाले डायरी बेटर होते हैं, उसमें आपकी लिखावट अच्छी दिखती है। दूसरी बात कि ये फैंसी प्लानर जो होते हैं या डायरी जिनमें कोटेशंस और कॉलम्स बने हुए हैं, ये मेरी ज़रूरतों को सूट नहीं करता है। और तीसरी चीज़ जो मैं देखूँगी वो ये कि डायरी का पेपर क्वालिटी कैसा है, जैसे कि ज़्यादा थिक पेपर है तो वो ब्लॉट कर सकता है या फिर ज़्यादा पतला है तो वो तुरंत फट सकता है। तो डायरी ऐसी हो जिसे मैं अपने हिसाब से यूज़ कर सकूँ।
तो मैंने ये एक डायरी लिया है इस साल के लिए। मुझे स्टेशनरीज कलेक्ट करना बहुत अच्छा लगता है, तो ये एक सिंपल सा डायरी है।
इसमें बहुत ही सिंपल तरीके से शुरू में महीनों के नाम दिए हुए हैं, जनवरी, फरवरी, दिसंबर तक, और हर महीने में एक कोटेशन सिंपल सा लिखा हुआ है और डेट्स भी अलग-अलग बॉक्सेस बने हुए हैं अलग-अलग डेट्स के लिए। तो आप अपने, अ, साल को बहुत अच्छे से डेट वाइज प्लान कर सकती हैं इस तरीके से। और इस तरफ जो रूल्ड लाइंस हैं वहाँ आप अपने हिसाब से डिज़ाइन कर सकती हैं। और एक छोटी सी डायरी मैंने ली है जो कि बैग में भी या पर्स में कैरी किया जा सकता है। वैसे मैं इसे अपने सिरहाने रखती हूँ ताकि जो भी थॉट्स या ख्याल आते हैं उन्हें फटाफट इसमें स्क्रिबल कर लेती हूँ ताकि समय पड़ने पे उसे एग्जीक्यूट कर सकूँ।
Second point, know your whys, यानी कि आप ये प्लान या फिर योजना क्यों बना रही हैं, क्या आप इस प्लान पे साल भर कायम रह पाएंगी भी या नहीं। हाँ, कायम रह पाना थोड़ा मुश्किल ज़रूर है लेकिन नामुमकिन नहीं। वो कहते हैं ना, where there is a will there is a way. और मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि अगर आप इस तरह का प्लानर बनाती हैं तो आपकी लाइफ स्ट्रेस फ्री होगी and you will definitely have your peace of mind.
Third point, write down your goals.
अगर आप अपने लक्ष्य को हासिल करना चाहती हैं, अपने प्लान को सफल बनाना चाहती हैं, तो उन गोल्स को डायरी में लिखना बहुत ज़रूरी है।
मैंने अपनी डायरी के फर्स्ट पेज पे आई कैन लिखा है, जो कि मुझे हर दिन प्रेरित करता है कुछ नया करने के लिए। सफल हो या ना हो वो अलग बात है, लेकिन कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Point number 4, how to make a planner.
Make sure every goal that you set for yourself is a smart goal, यानी कि S for specific, M for minimalistic यानी कि one at a time, A for achievable या अटेनेबल यानी कि जिस गोल को आप प्राप्त कर सकें, R for रियलिस्टिक यानी कि वास्तविक, and T for time oriented यानी कि समय के साथ।
Point number 5, create action steps. किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए पहले छोटे-छोटे कदम उठाइए, यानी कि रियलिस्टिक प्लान्स बनाइए जिन्हें आप बड़े आसानी से पूरा कर सकती हैं।
क्योंकि छोटे छोटे प्लान्स अधिकतर पूरे हो जाते हैं और बड़े बड़े प्लान्स धरे के धरे रह जाते हैं। Point number six, short term goals. Short term goals को मैंने इस तरह से डिवाइड किया है तीन कैटेगरीज में, जैसे कि डेली रूटीन प्लान में meal planning, cleaning plan, health plan, children time, me time. Second category weekly plan है और थर्ड जो है वो मंथली प्लान है। तो मंथली प्लान को मैंने जो मंथ वाला पेज है जिसमें कि बॉक्सेस बने हुए हैं अलग अलग डेट्स के लिए, उसमें लिखा है। सेवेंथ है long term goals. Long term goals में तीन कैटेगरीज है, जैसे कि हेल्थ चेकअप, बिग बाइज और वेकेशन प्लान। इन प्लान के बारे में डिटेल में मैं आपको किसी दूसरे वीडियो में ज़रूर बताऊंगी। समय कम होने के कारण मैं ज़्यादा टाइम इस पे नहीं दे सकती हूँ। नंबर एट है set a time to plan your planner. एक ख़ास टाइम निर्धारित कीजिए जबकि आप बैठकर अगले दिन या फिर अगले महीने की प्लानिंग कर सकें। मैं हर दिन रात को डिनर के बाद अपना अगले दिन का प्लान लिखती हूँ और इसमें मैं छोटी सी छोटी बातों को भी मेंशन करती हूँ, जैसे कि अगर अगले दिन मेरी डोमेस्टिक हेल्प को कुछ बताना है या फिर कोई मामूली रिपेयर वर्क है, इलेक्ट्रिशियन को बुलाना है या प्लम्बर को बुलाना है, तो वो सारी चीज़ें मैं डायरी में प्लान कर लेती हूँ।
नेक्स्ट पॉइंट ये है, बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जो आपका प्लानर है या आप जो डायरी यूज़ कर रही हैं प्लानिंग की, वो ऐसी जगह पे रखें जहाँ की आपको हमेशा नज़र आए, ताकि आपको याद रहे कि आपको वो डायरी चेक करना है और ये देखना है कि आपके प्लान में क्या-क्या है। तो इसलिए इसका जगह निर्धारित होना चाहिए और ऐसा होना चाहिए जहाँ कि आपको बहुत इजीली विजिबल हो, because more than human beings we are visible beings. तो हमें अगर दिखता है तो हमें याद आता है।
मैं अपना प्लानर अपने स्टडी टेबल पे इस तरीके से रखती हूँ या फिर अपने सिरहाने रखती हूँ, ताकि लेटे लेटे भी अगर कुछ अचानक से याद आता है तो मैं फटाफट इसमें लिख लेती हूँ।
And the last point, keep it simple. Keep your planning simple yet very productive. Your entire planning process should make you happy and excited. If your planning process is stress oriented, then probably your planning is wrong. Just do something that floats your boat.
Thanks for watching the episode. और अगर आपको आज का ये एपिसोड यूज़फुल लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। It will be a great support for me. और नीचे जो घंटी दी गई है उसे बजाना ना भूलें।
और म्यूज़िक लवर्स, आपके लिए जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखा है उसे क्लिक करके आप अच्छे-अच्छे सुरीले गानों का लुत्फ़ उठा सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलती हूँ अगले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए बाय।